तेरी महिमा महिमा इस सुबह हर जगह।
Shalom everyone, Dominion Thoughts में आप तमाम लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। हम सब अपने जीवन के किसी न किसी क्षेत्र में अपने आप को लेफ्ट आउट पाते हैं। हमें ऐसा लगता है कि शायद जैसे हमारे साथी लोगों ने, हमारे परिवार लोगों ने, हमारे समाज वाले लोगों ने हमको बीच रास्ते में छोड़ दिया, शायद परमेश्वर का अभिषेक भी हमको बीच रास्ते में छोड़कर जा चुका है। And sometime, you know, because of the situation of our life, sometime we feel high, sometime feel we low. Uh, हमारे जीवन के परिस्थिति के कारण कभी-कभी हमको, uh, कभी बहुत नीचा अनुभव होता है तो कभी बहुत ऊंचा अनुभव होता है और हम एक रोलर कोस्टर से होकर जाते रहते हैं। ये हम सभी की कहानी है। But in midst of all this thing, मैं इस सुबह आपको बस इतना बताना चाहता हूँ कि आप परमेश्वर को मनुष्य ना समझें, क्योंकि मनुष्य मेरिट के आधार पर काम करता है। जैसे कि अगर आप अच्छे हैं तब मनुष्य आपके साथ में अच्छा बर्ताव करेगा, अगर आप देते हैं तब मनुष्य आपको देंगे, अगर आप मनुष्य का आदर करेंगे तब मनुष्य आपका आदर करेंगे। लेकिन परमेश्वर का पुत्र जब इस पृथ्वी पर चल रहा था, जब वो अपनी सेवा इस पृथ्वी पे कर रहा था, उन्होंने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ हम विश्वासियों को सिखाई। परमेश्वर का वचन बताता है, उसने, उसने कहा कि जैसा तुम चाहते हो कि मनुष्य तुम्हारे साथ में करे, वैसा ही तुम मनुष्य के साथ में करो। सो बेसिकली यीशु मसीह को इस बात का अंदाज़ा था, वो जानते थे कि हम लोगों से वही प्राप्त करेंगे जिस जो चीज़ हम लोगों को देंगे। लेकिन परमेश्वर के साथ में ऐसा केस बिल्कुल भी नहीं है। परमेश्वर का वचन हमको बताता है कि जब हम पापी ही थे तभी वो हमारे लिए मरा और हमको पाप के बंधन से छुड़ा ले गया। Now you must understand one thing very clearly this morning कि जब आप पापी थे तभी उसने ये काम आपके अंदर शुरू किया। तो जब आप पापी थे और तब उसने आपके अंदर ये कार्य शुरू किया है, तो वो कार्य वो पूरा भी करेगा। परमेश्वर का वचन फिलिप्पियों की पत्री में हमें यूं कहता है, फिलिप्पियों 1 और उसके पद 6 में, मुझे इस बात का भरोसा है कि जिसने तुम में अच्छा काम आरंभ किया है वही उसे यीशु मसीह के दिन तक पूरा करेगा। याद रखें, अगर यीशु मसीह ने आपको चुन लिया है तो वो काम जो उसने आपके अंदर शुरू की है वो उसको पूरा भी करेगा। वो आपको बीच रास्ते में नहीं छोड़ने वाला है। आप ज़मीन में गिर जाइए, आप हवा में उड़िए, आपको क्या महसूस होता है, beside all those thing there is Jesus Christ for you. ये तमाम प्रकार के अनुभव के बावजूद भी यीशु मसीह आपके लिए वहीं पे खड़ा है जहां वो पहले आपके साथ में खड़ा था। इनफैक्ट जिस दिन आपने प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण किया था, जितना नज़दीक उस समय प्रभु यीशु मसीह आपके जीवन में था, उतना ही नज़दीक आज भी है। परिस्थितियों के कारण आपको ऐसा लगता होगा कि परमेश्वर आपसे बहुत दूर है, ऐसा नहीं है। वो आपके हृदय के बहुत नज़दीक है। इनफैक्ट परमेश्वर का वचन कहता है वो आपके अंदर है। इसीलिए एक बात को निश्चित रूप से सुबह जान लीजिए कि परमेश्वर आपको नहीं छोड़ने वाला। एक दूध पिलाती माँ अपने बच्चों को त्याग सकती है, परमेश्वर तुम्हें न त्यागेगा। That is his promise for you. ये उसकी प्रतिज्ञा है आपके लिए। सो, ये फीलिंग जो है, अनुभव जो है आपको होती है, मुझसे प्यार नहीं करता, या शायद परमेश्वर हमें छोड़कर जा चुका है, या परमेश्वर का वो जो पहला वाला अभिषेक है अभी काम नहीं करता है। All those things are rubbish. आपको उसको उठा के डस्टबिन में फेंकने की ज़रूरत है और परमेश्वर के इस प्रेम को एक्सेप्ट करने की ज़रूरत है। Every day just accept his love and say thank you Jesus for your grace, for your mercy, for your loving kindness. That is so great that when I was sinner, that time you have showed us th- those love, right? Those mercy, those, those favor. आज वो अनुग्रह प्रभु यीशु मसीह के कारण कितना ही ज़्यादा होगा हमारे ऊपर। परमेश्वर को धन्यवाद है। और एक बात निश्चित जानिए, परमेश्वर आपको नहीं छोड़ने वाला है। ओके, आपको नहीं छोड़ने वाला है। आप जैसा भी अनुभव करते हो, irrespective of all your circumstances, your feeling and whatever you know you are experiencing in your life, he is there for you. वो आपको नहीं छोड़ेगा। उसने जो काम आपके अंदर शुरू किया है वो ख़त्म भी करेगा। God bless you.
तेरी महिमा।